On 7 December 2010, Pakistan की airline PAE की flight 661 का route होता है from Chitral ती उस्लामबाद ये एक domestic flight होती है और इस plane को land करना होता है बेने दिर भुटो इंटरनेशनल एरपोर्ट पर रहे हैं और फिर अचानक maintenance में failure की वज़े से plane के engine में fault आ जाता है और फिर pilots अपना control खो देते हैं plane पर और इस वज़े से अचानक plane हाविलियन के पास पर crash कर जाता है जिसके वज़े से 47 people on board मारे जाते हैं एकलूडिंग जुनेजमशेड और डेप्टी कमिशनर अफित्राल 42 passengers में से 39 passengers पाकिसानी citizen होते हैं और बाकी एक Chinese citizen होता है और एक South Korean and one Austrian citizen